आगरा में गाड़ी टकराने पर बीच बचाव करने वाले ड्राइवर की पीट पीटकर हत्या, लोडर चालक से भिड़े थे कार सवार। मामला सुझाने गए दूसरे को पीटा। स्विफ्ट डिजायर और लोडिंग ट्रक में टक्कर होने के बाद बीच बचाव में आए दूसरी गाड़ी के चालक को कार सवारों ने 13 अगस्त को बुरी तरह पीटकर अधमरा कर दिया। इलाज के दौरान 17 अगस्त को युवक की मौत हो गई। मामले में पुलिस कार सवारों की तलाश में कर रही है। थाना इरादत नगर के मोतीपुरा गांव के रहने वाले 32 साल का कल्याण उर्फ कालीचरण पुत्र लोचन सिंह राजस्थान के जिला धौलपुर में अमूल दूध का लोडिंग ट्रक चलाता है। कल्याण अपने साथी ड्राइवर के साथ 13 अगस्त को धौलपुर से आगरा आ रहे थे। इसी दौरान थाना सदर के मधुनगर चौराहे पर उनके साथ चल रहे कंपनी के दूसरे ट्रक और स्विफ्ट डिजायर गाड़ी में टक्कर हो गई। ट्रक ड्राइवर और कार सवार युवकों में गाली गलौच और हाथापाई होने लगी। बीच बचाव के लिए कल्याण भी वहां रुक गया। उसने बीच बचाव की कोशिश की। कार सवार युवकों ने कल्याण के साथ मारपीट कर दी। उसे अधमरा छोड़कर कार सवार वहां से फरार हो गए। साथ ही चालक की सूचना पर थाना सदर पुलिस मौके पर पहुंची। परिवार को सूचना देने के साथ उन्हें अस्पताल भिजवाया। इलाज के दौरान बुधवार देर रात कल्याण ने दम तोड़ दिया। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम करवाया है। कल्याण की मौत की सूचना मिलने पर परिवारीजनों में कोहराम मच गया। उसकी शादी पाँच साल पहले हुई थी और उसके दो बच्चे गौरी उम्र करीब चार वर्ष और मारुति उम्र करीब तीन वर्ष हैं। ग्रामीणों के अनुसार परिवार की हालत बहुत खराब है। परिवारीजनों ने शासन प्रशासन से मदद की गुहार लगाई है।